स्टूडेंट्स, हमारा ELECTORAL POLITICS chapter number 3 जो है वो चल रहा था और इसके हम वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो कर रहे थे। हाफ हो चुके थे, हाफ रहते हैं, हाफ हम आज करेंगे। 22 जो क्वेश्चन है वो देखें। Give any one suggestion for the improvement of Indian electoral system. जो हमारा इलेक्शन सिस्टम है उसमें किस तरह से हम अपनी इम्प्रूवमेंट जो है वो कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें सजेशन देनी है, वो भी एक। तो हमें स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। Should be taken against those who indulge in any malpractice practice, ठीक है ना। मतलब कि अगर कोई भी गलत काम करते हुए पकड़ा जाता है, मान लो पैसे दे रहा है या ड्रिंक पिला रहा है या कुछ और गलत तरीके से वोटिंग करवा रहा है, तो उसको हमें सज़ा देनी चाहिए। मतलब कि उसके खिलाफ हमें स्ट्रिक्ट एक्शन जो है वो लेना चाहिए, ठीक है ना। सच एज अगर बूथ के ऊपर capturing and the bogus voting, ठीक है ना, तो वही बात आ गई इसमें, सारी की सारी चीज़ें आ गई कि बूथ के ऊपर कुछ गलत हो रहा है। आ, कई बार क्या होता है कि एक पर्सन को ही बार बार भेज दिया जाता है, या कोई पर्सन वहीं पे खड़ा होकर बस वो बाकी वोटिंग ही नहीं होती है और एक पर्सन लगा देते हैं लोग और उसी को ही अपना बटन जो है वो दबाते रहते हैं जिस पार्टी के वो होते हैं, और इस तरह से। तो ये सारी चीज़ें, तो हमें उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। Where are the election symbol given to political parties during election? तो इलेक्शन सिंबल जो है वो हर पॉलिटिकल पार्टीज़ को दिया जाता है, क्योंकि इससे वोटर जो है वो देख सकें कि नेम कैंडिडेट का और चॉइस कर सकें कि भाई वो किसको जो है अपनी वोट देना चाहते हैं। How many members are there in the election commission? और इलेक्शन कमीशन के अंदर जो है वन चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और टू अदर मेंबर्स होते हैं। On which charge can the member of election commission be removed? The member of the election commission can be removed on the charge of the misbehaviour. अगर वो मिसबिहेव करता है या कुछ और गलत अब करता है, अपना पावर का मिसयूज़ करता है, तो उसको रिमूव कर सकते हैं। मेंशन और प्रेसिडेंट रिमूव कर सकते हैं। Mention two features of the electro sorry electorate system in India. तो इन इंडिया जो है ज्वाइंट सिस्टम है इलेक्शन का जो अडॉप्टेड किया गया है, और सीक्रेट बैलेट सिस्टम जो है वो नहीं है अब। पहले जो था वो बॉक्स के अंदर वो स्लिप जो है वो डालनी होती थी, अब तो ईवीएम सिस्टम जो है वो आ गया। State any two qualification of a voter in India. The voter must be a citizen of India, और वो कितने साल का होना चाहिए, वो 18 ईयर्स का होना चाहिए। उसके बाद है हमारा Mention one drawbacks of Indian electoral system. The growing influence of money and muscles power in election is badly influenced the electoral system in India. What is the importance of uh, right to vote? Right to vote is the most important political right of a citizen. It is uh, through the exercise of uh, this right that citizen in a democracy take part in the decision making process of the government in the country. ठीक है ना, तो किस तरह से इम्पोर्टेंट है ये, तो हमें अपनी गवर्नमेंट चुननी है तो वो वोट के द्वारा ही हम चुन सकते हैं। What is the tenure of the member of election commission? The tenure of the member of the election commission कितने साल का है? टेन्योर मैं पहले भी बता चुकी हूँ, टाइम पीरियड को, टाइम को कहते हैं या पीरियड को कहते हैं, तो सिक्स ईयर है। और डिफाइन द टर्म फ्रेंचाइज, तो right to vote. Describe any one test of a good electoral system, तो क्या है, सक्सेसफुल होगा इलेक्ट्रोल सिस्टम और उसमें किसी भी तरह से जो है गलत नहीं होगा। कंट्रोल जो है वो इलेक्शन कमीशन का होता है, गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता है, और इंडिपेंडेंटली लोग जो हैं वो अपनी वोट डालते हैं। Election are like exam where politician and parties know if they have passed or failed, but who are the examiners? तो एग्जामिनर्स कौन होते हैं? वोटर्स आर द एग्जामिनर्स, है ना। तो यहाँ पे उनके एक तरह से टेस्ट हो रहा होता है कि ये पास होंगे या फेल होंगे पॉलिटिकल पार्टीज। अगर उन्होंने अच्छा काम किया है तो लोग उनको वोट दे के जिता देते हैं, मतलब कि वो पास हो जाते हैं। अगर उनको उन्होंने अच्छा काम नहीं किया है पास्ट में तो लोग जो है उनको वोट नहीं देते हैं, तो वो फेल हो जाते हैं। तो उसके बाद है हमारा which is the largest democratic country in the world. India जो है वो सबसे बड़ा लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री है। Who can remove the chief election commission commissioner? Indian parliament जो है वो चीफ कमिश्नर को हटा सकती है। Which state have more than thirty Lok Sabha constituencies? Constituencies होती हैं सीट। बिहार के अंदर तीस सीटों से ज़्यादा बिहार में, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल में है। जैसे हरियाणा में दस होती है तो ये अलग अलग हैं, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश में आई थिंक एट्टी है। अब ये कह रहे हैं what is the number of the Lok Sabha constituency in your state and the neighbouring two state. तो अपना बता दिया, हरियाणा का दस सीटें होती है, पंजाब में जो है वो तेरह सीटें हैं, हिमाचल प्रदेश में चार हैं, न्यू दिल्ली में सेवन है। Which party form the government? The party जो मेजोरिटी के साथ इलेक्शन को जीतती है, वोट लेती है, वही पार्टी जो है रन करती है। ईवीएम क्या है? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है। ये मशीन जिसके द्वारा वोट जो है, वोटर्स जो हैं वोट देते हैं। Define the term nomination. Nomination means act of offering one's name as a suitable candidate for election. तो इलेक्शन के लिए क्या है वो बिल्कुल सूटेबल होता है तो उसका नॉमिनेशन जो है वो लिस्ट में नाम आ जाता है कि ये इलेक्शन जो है वो रिप्रेजेंटेटिव के रूप में लड़ सकता है। What do you understand by the general election? तो when election take place after the expiry of fixed tenure, मतलब कि पाँच साल हो गए हैं उसके बाद जो है इलेक्शन करवाए जाते हैं तो उसको हम जनरल इलेक्शन जो है वो बोलते हैं और लोग अपनी वही डेमोक्रेटिक तरीके से वोट दे के अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं। उसके बाद है what what is mid term. अगर मिड टर्म जो है बीच में ही कभी इलेक्शंस हो जाते हैं तो ड्यू डेट अगर जैसे कि पाँच साल के बाद होता है, लेकिन जैसे सिचुएशन कुछ ऐसी आ जाए तो सरकार गिर जाए और बीच में इलेक्शन करवाने पड़ जाए तो वो मिड टर्म इलेक्शन होते हैं। What is by election? When election is held on fill a particular seat, किसी पर्टिकुलर सीट को फिल करने के लिए कोई से अगर टाइम से पहले वो जो खाली होती है तो किसी भी रीज़न से तो वो बाई इलेक्शन जो है वो कहलाता है। उसके बाद है who decide the date for general election, कौन करता है? Election commission. Write any two arguments, मतलब कि बहसबाजी जो है वो अडल्ट फ्रेंचाइज के बारे में, तो इट इज़ ए डेमोक्रेटिक और it ensure the political equality. Which system of representation is most popular in the in the modern state? तो जो भी टेरिटोरियल किसी भी स्पेसिफिक एरिया के अंदर जो है रिप्रेजेंटेशंस को चुनना वो ही हमारा क्या है मॉडर्न स्टेट का रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, तो ये हमारा वेरी शॉर्ट क्वेश्चन हो गए, इनको आप अच्छे से याद करें। Thank you so much.